Welcome back. सो आज के वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे Java interview questions. So basically आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि कैसे हम लोग Java में कोई भी ऑब्जेक्ट को एलिजिबल कर सकते हैं garbage collection के लिए। सो एक्चुअल सोल्यूशन जाने से पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि garbage collection बेसिकली ऑटोमेटिकली चलता है जब objects no longer further reference होते हैं। सो, अगर आपको फोर्सफुली करना है या मैनुअली करना है तो सपोज़ कर लीजिए हमारे पास कोई क्लास रहता या कोई ऑब्जेक्ट रहता, माई ऑब्जेक्ट, ठीक है, ये कोई क्लास है, ठीक है। अब सपोज़ कर लीजिए इस क्लास का ऑब्जेक्ट जैसे बना रहता O B J equals to, ठीक है, इसका ऑब्जेक्ट बन गया। सपोज कर लीजिए अब अब इस रेफरेंस को हम लोगों को ये करना है, एलिजिबल करना है इस ऑब्जेक्ट को garbage collection के लिए। तो हम लोग क्या करेंगे, दो तरीका है। OBJ का आप रेफरेंस को आप नल कर दो तो ये ऑटोमेटिकली एलिजिबल हो जाएगा garbage collection के लिए, या फिर सिस्टम डॉट जी सी कॉल कर सकते हैं हम लोग। ये एक वॉइड मेथड है। सो बेसिकली ये पहला वाला मेथड रिकमेंडेड रहता है, दूसरा वाला उतना अच्छा रिकमेंडेड नहीं रहता है, ये बैड प्रैक्टिस है। और ये करने के बाद ऐसा नहीं होता कि इमीडिएटली गार्बेज कलेक्टर स्टार्ट हो जाएगा और सारा ऑब्जेक्ट्स को रिमूव करना स्टार्ट करेगा, वो जेवीएम पे डिपेंड करता है, ठीक है। सो अगर इंटरव्यू में कभी कोई आपसे पूछे तो आप दो चीज़ बोलोगे कि ऑब्जेक्ट को नल करना से ऑब्जेक्ट का रेफरेंस को नल कर देंगे तो फिर वो ऑब्जेक्ट एलिजिबल हो जाएगा, और second system dot G C call कर देंगे। और गार्बेज कलेक्टर एक सेपरेट बड़ा टॉपिक है तो उस पर फर्दर आप स्टडी करेंगे तो आपको पता चलेगा क्यों ये बैड प्रैक्टिस होता है एंड फर्दर, बट ये पॉसिबल वेज है, ठीक है। इसके लिए अगर आपको कोई इस वीडियो में कोई डाउट है तो आप प्लीज़ कमेंट करो, और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो। And thank you for watching it.